Hello friends, I am Rahul and welcome to the channel Everybody Can Learn English ECLE। और आज हम पढ़ने वाले हैं नाउन और adjective की क्लास और वीडियो लेक्चर। इससे पहले मैं इंट्रोडक्शन वीडियो बनाई थी, आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया, चैनल को सब्सक्राइब भी किया और लगभग 80 से 90 लोगों ने वीडियो को देखा, जिससे मैं मोटिवेट हुआ और मैंने फील किया कि yes really people want to learn English. और आज हम पढ़ने वाले हैं नाउन और adjective. इसके बाद हम सेंटेंसेस बनाना स्टार्ट करेंगे नाउन और adjective से रिलेटेड, वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। लेकिन आज पूरा का पूरा लेक्चर रहेगा नाउन और adjective के नाम। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं what is the noun. Noun की दो डेफिनेशन है। फर्स्ट जो ट्रेडिशनल जो हम पढ़ते आए हैं बचपन से, और second is that the advance definition.
Hey there. Subscribe to my channel.
So we will discuss both.
And also press this bell icon.
So अगर हम एडवांस लेवल की जो या फिर कहें कि नए ज़माने की जो परिभाषा है, डेफिनेशन है, वो है all the naming word, all the naming word that can be touch and feel, touched and feel. तो ये नए ज़माने की डेफिनेशन है कि ऑल द नेमिंग वर्ड, मतलब जितने सारे नेमिंग वर्ड हैं जिन्हें हम टच कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, उन्हें हम नाउन बोलते हैं। है ना वेरी इजी कि जितने भी नेमिंग वर्ड हैं, नेमिंग जिनके नाम हैं, उनको हम क्या बोलेंगे, नाउन बोलेंगे। हिंदी में अगर हम कहें तो संज्ञा बोलेंगे। क्या बोलेंगे, संज्ञा बोलेंगे। और अगर हम ट्रेडिशनल जो बचपन से पढ़ते आए हैं, अगर वो वाली डेफिनेशन को अगर हम थोड़ा सा डिस्क्राइब करें या पढ़ें तो पर्सन या फिर पर्सन नहीं पीपल लिखते हैं, पीपल, प्लेस, थिंग, आइडिया, फीलिंग, या हम कहें एनिमल, कोई भी जानवर है। तो people, place, thing, idea, animal, that is the noun. क्या है ये, नाउन है। तो अगर हम कहें कि पीपल, पीपल कोई भी हो सकता हो, मैं हो सकता हूँ, आप हो सकता, किसी का नाम हो सकता है। जैसे मैंने, जैसे कोई भी एग्जाम्पल के तौर पर हम नाम लें, मैंने बोला कि इससे लिखते हैं लाल पेन से, मैंने बोला आपसे रोहित, सचिन, अगर हम क्रिकेट टीम की बात कर लें तो विराट, सहवाग, सहवाग छोड़ो, या हम कहें ए, किसी का और किसी का नाम ले लो, ए, नाम आ, आ क्यों नहीं रहे हैं, और किसी का जैसा हम नाम ले लो अरविंद, ये क्या है? ये भी नाउन है। प्लेस की बात करें, चाहे छोटा हो या बड़ा प्लेस हो, स्थान हो, कोई शहर का नाम हो या फिर कोई देश का नाम हो। जैसे मैंने बोला प्लेस स्थान, जैसे मैंने बोला सागर, मैंने बोला मथुरा, इंदौर, इंदौर, आगरा, या मेरे गांव का नाम ले लो पथरिया हाट, कितना भयंकर नाम है पथरिया हाट। कोई वस्तु की बात करें तो कोई भी वस्तु हो सकती है। ये क्या है? डस्टर है, तो ये भी वस्तु है। पेन क्या है? डस्टर, सॉरी नाउन है। बोर्ड, ये भी क्या है? थिंग्स है, वस्तु है। तो ये ये भी क्या है? संज्ञा है। तो जैसे मैंने बोला पेन, मोबाइल, या मैंने बोला और और कोई, हाँ हाउस, चेयर, ये भी क्या है? नाउन है। आइडिया, कोई विचार है, कोई थॉट्स, जैसे मैंने बोला जस्टिस, न्याय, या वाह <laughs> चिड़िया निकल गई। जैसे मैंने बोला जस्टिस, मैंने बोला फेथ, ट्रुथ, ये भी क्या है? ये भी नाउन है। फीलिंग की बात करें तो एंगर, हैप्पीनेस, सैडनेस, या इमोशन, इमोशनल, ये भी क्या है? ये भी ये भी नाउन है। अगर हम एनिमल्स की बात की बात कर लें तो जैसे सबके घर में रहती है, क्या रहती है? काऊ, डॉग। अगर जंगली जानवर की बात करें तो टाइगर, या मैं हॉर्स, ये भी क्या है? ये भी नाउन है। तो I hope आप लोग नाउन को समझ गए होंगे बिल्कुल अच्छी तरीके से। मैंने कोशिश की है बहुत अच्छे से समझाने की, मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है। तो एक बार मैं थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ, दोहरा देता हूँ कि नाउन मीन्स क्या होता है? People, place, thing, idea, feeling, animal, that is called noun. ये इतनी बड़ी डेफिनेशन या फिर छोटी सी definition, all the living words that can be touch and feel, that is called noun. तो है ना, बिल्कुल ईजी से इजी वे में मैंने समझाने की कोशिश की है कि नाउन और सॉरी नाउन क्या है। तो आई होप आप लोग समझ गए होंगे। इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, मैं, मेरा अनुरोध है कि आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और अपनी कॉपी पर लिख सकते हैं और एक कॉपी बना लीजिए जिसमें मैं आपको नोट्स कराऊंगा, ऐसे टॉपिक बाय टॉपिक पढ़े पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आप स्क्रीनशॉट लीजिए। तो मैं one two three, okay. So I hope आप लोगों ने इसका इस स्क्रीनशॉट निकाल लिया होगा। और इसके बाद हम पढ़ने वाले हैं adjective. तो अगर हम इसको मिटा दें तो अगर हम adjective की बात करें या विशेषण, हिंदी में क्या बोलते हैं, विशेषण की बात करें, तो ये भी बिल्कुल आसान है, बिल्कुल इजी है। तो जैसे हम विशेषण adjective की बात करें, मतलब विशेषण, मतलब ये क्या है, ये नाउन की विशेषता बताता है। जैसे मैं हूँ, आप हो, चेयर है, कुर्सी है, मैंने इतना सारा बताया, उसकी विशेषता कोई क्वालिटी होगी। जैसे मैंने नाम लिया, मैंने बोला ना ए, मोबाइल फ़ोन। तो अगर हम मोबाइल की बात करें, सबके पास मोबाइल होता है। और जब आप लोग मोबाइल लेने जाते हैं मार्केट न्यू, जैसे आपके भाई या बहन किसी ने बोला कि मुझे मोबाइल चाहिए, तो आप मार्केट जाते हो सबसे पहले क्या देखते हो, मोबाइल की क्वालिटीज़ देखते हैं, मतलब adjective विशेषता देखते हैं कि मोबाइल में कितना आठ मेगापिक्सल, बारह मेगापिक्सल कैमरा है कि नहीं, प्रोसेसर कितना है, रैम कितनी है। तो ये क्या है, ये क्या, ये है विशेषता है, that is called adjective है। तो जैसे मोबाइल में टू जी बी रैम होती है, <laughs> कोई बोलेगा टेक्निकल पढ़ा रहा हूँ, तो, तो टू जी बी रैम होती है, या फिर कैमरा होता है। तो ये भी, ये क्या है, ये विशेषता बताने का काम करता है। जैसे मैंने किसी व्यक्ति का नाम लिया, सचिन तेंदुलकर, आप लोगों ने सुना होगा, Sachin the great player, cricket का भगवान बोलते हैं। तो ये सचिन की क्या है, विशेषता है, god of the cricket, god of the cricket, cricket का भगवान, ये सचिन की क्या है, विशेषता है। जैसे मैंने सचिन का उदाहरण दिया आपको, गॉड ऑफ द क्रिकेट। ऐसे ही जो भी नाउन की क्वालिफिकेशन बताए, क्वालिटी बताए, वो क्या है, adjective है, विशेषता है। जैसे मैंने स्कूल लिखा, S C H double school, school, school का एजुकेशन क्या हो सकता है, गुड हो सकता है, गुड एजुकेशन, सॉरी स्पेलिंग नहीं भर रही है, गुड एजुकेशन, या हम बोले या बैड भी हो सकती है। अगर मैंने बोला जैसे चेयर, जैसे मैंने बोला चेयर, अब चेयर की क्या विशेषता है? चेयर हो सकती है प्लास्टिक की हो, प्लास्टिक चेयर, या कहे आयरन, आयरन चेयर, या चेयर हो सकते है वीक हो, कमजोर हो। जैसे एक छोटा सा उदाहरण ले लो, जैसे मैंने उदाहरण लिया शिवानी, छोटी सी लड़की। अब शिवानी हो सकती है शिवानी की इंटेलिजेंट गर्ल हो, इंटेलिजेंट गर्ल, होशियार लड़की हो, या फिर हो सकता है वीक हो, या ब्यूटीफुल हो। तो ये क्या है, विशेषता है कि जो नाउन की जो विशेष, नाउन की जो क्वालिटी बताए वो क्या है, adjective है। मोबाइल, चाहे सचिन की बात करो तो स्कूल की बात करो, चेयर की बात करो। तो I hope आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे कि नाउन और adjective क्या है। तो इससे पहले कि मैं आपको और आगे बढ़ूं तो अनुरोध है कि कृपया स्क्रीनशॉट आप ले लें। सो I hope आप लोगों ने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब बात करते हैं, आप लोगों ने नाउन और adjective तो पढ़ लिया है, होमवर्क की कि आपको क्या करना है, क्योंकि जैसा कि आप लोग जानते हो कि इसका एक टेलीग्राम चैनल है और इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चैनल का नाम देख लो, ECLE, ये चैनल टेलीग्राम चैनल है। आप इसकी बात है, इस पर आपको क्या करना है। तो आज मैंने आपको नाउन और adjective पढ़ाया, तो 50 नाउन और adjective ऐसे बताना। जैसे मैंने लिखा चेयर, यहाँ लिख लिया आपने नाउन, यहाँ लिख लिया आपने adjective, और 50 ऐसी टेबल बना के 50 नाउन और adjective लिखना है, उसकी पहचान। जैसे मैंने लिखा पेन, तो पेन मैंने पेन लिख दिया, तो पेन इंक पेन हो सकता है, ink of pen, ink of pen, या प्लास्टिक पेन विशेषता, तो कुछ भी हो सकता है। ऐसे 50 आपको नाउन सर्च करने हैं और उसकी अच्छी फ़ोटो खींचकर आपको ग्रुप में डालना, ECLE। और अभी तक जिस, जिस जिनने भी ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो कृपया कर ग्रुप को ज्वाइन करें और ये होमवर्क है, इसको फुलफिल करें। और आगे के वीडियो लेक्चर में हम नाउन और adjective से रिलेटेड सेंटेंस बनाना सीखेंगे, किस प्रकार हम सेंटेंस बनाते हैं, किस प्रकार हम, किस प्रकार हम जो इसकी प्रैक्टिस करते हैं। तो आगे की वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अगर इंट्रोडक्शन क्लास नहीं देखी है तो कृपया इंट्रोडक्शन क्लास ज़रूर देख लें, क्योंकि उसमें बताया गया है कि आपको इंग्लिश स्पोकन के लिए आखिर करना क्या है, क्या क्या करना है। तो वो सब आपको इंट्रोडक्शन क्लास में मिलेगा, ज्वाइन करें। और मैं अपन कैसे अंग्रेजी सीखने वाले हैं तो यह सब इंट्रोडक्शन क्लास में बताया गया है। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें जो भी अंग्रेजी सीखना चाहता है। Thanks for watching.